तो गाइस आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे H&M या कोई भी अदर ब्रांड के आर्टिकल्स myntra se bina किसी delivery charge या convenience fees के order कर सकते हो। गाइस आपने नोटिस किया होगा अगर आप myntra से शॉपिंग करते होंगे कि अगर आप आठ सौ रुपये के नीचे का कुछ भी order करते हो तो आपके ऊपर सौ रुपये की convenience fees लग जाती है myntra की तरफ से। बट गाइस आज मैं आपको एक सीक्रेट ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको अगर आप आठ सौ से बिलो का भी कुछ शॉप करोगे तब भी आपका कोई convenience fees नहीं पे करनी पड़ेगी, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट। अगर आप चाहे पाँच सौ का आर्टिकल order करोगे तो आपको सिर्फ पाँच सौ रुपये ही पे करने पड़ेंगे, कोई भी उसके ऊपर convenience fees नहीं पे करनी पड़ेगी। तो गाइस पूरी वीडियो एंड तक ज़रूर देखना और गाइस मेरे चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करो, मैं आपको और फ्यूचर में ऐसी शॉपिंग हैक्स एंड ट्रिक्स देता रहूँगा। और गाइस अगर आपको कुछ भी myntra से परचेज़ करना है तो नीचे मैंने अपना एफिलिएट लिंक ऐड किया हुआ है, उससे मुझे थोड़ा सा बेनिफिट मिलेगा एंड आपको भी बेनिफिट मिल सकता है। अगर आप मेरे लिंक से जाके परचेज़ करोगे तो आपको स्पेशल डिस्काउंट्स मिलेंगे एंड मुझे भी अपना कमीशन मिल जाएगा। तो गाइस वो लिंक ज़रूर चेक करना, अगर आप कुछ भी परचेज़ कर रहे हो उससे पहले वो मेरा लिंक ओपन करके एंड वहाँ से आप शॉप कर सकते हो। तो अब गाइस फॉर एग्जांपल मैंने H&M का ये आर्टिकल आप देख सकते हो स्क्रीन पे, इसको मैंने कार्ट में ऐड कर दिया जिसका प्राइस है चार सौ रुपये। अब गाइस जैसे कि आप इसको कार्ट में ऐड करोगे आप नीचे देख सकते हो myntra आपके ऊपर हंड्रेड रुपीज़ convenience fees लगा देगा। जैसे कि अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हो यहाँ पे लिखा आ रहा है हंड्रेड रुपीज़ convenience fees. अब गाइस नीचे यहाँ पे ये भी लिखा है shop four hundred more to avoid convenience fees. अब गाइज आपको क्या करना है, सिंपली आप चार सौ या चार सौ से अबव का कुछ भी कार्ट में ऐड कर दो। अब गाइज फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे ये एक और आर्टिकल जो चार सौ से अबव इसका प्राइस है उसको मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ। जैसे अब मैं इसको ऐड करूँगा यहाँ पे मेरे ऊपर convenience fees रिमूव हो जाएगी। अब मैं आपको बताता हूँ आपको नेक्स्ट क्या करना है। और गाइस अब आपको दोनों के दोनों आर्टिकल्स को ऑर्डर प्लेस कर देना है। एक बार जैसे मैं कह रहा हूँ आप करके देखना ज़रूर, आपको दोनों आर्टिकल्स को ऑर्डर प्लेस करके कोशिश करनी है कि आप सीओडी करना। मैं आपको आगे जाकर रीज़न भी इसका बताऊंगा सीओडी करने का। अब गाइस ऑर्डर करने के बाद आपको सिंपली myntra के होम पेज पे आ जाना है। उसके बाद गाइस आपको जाना है यहाँ प्रोफाइल में। उसके बाद गाइस आपको जाना है यहाँ पे ऑर्डर्स में। उसके बाद गाइस जो आपने सेकेंडरी आर्टिकल जो आपने कार्ट में ऐड किया था एंड साथ में ऑर्डर किया था convenience fees रिमूव करने की वजह से, उस आर्टिकल को आप यहाँ पे कैंसिल कर दो। आप देख सकते हो यहाँ पे आपके पास कैंसिल आर्टिकल का ऑप्शन आ रहा है myntra पे। myntra पे ये फीचर होता है कि अगर आप मल्टीपल आर्टिकल्स ऑर्डर कर रहे हो तो उसके बाद आप किसी भी आर्टिकल को बाद में कैंसिल कर सकते हो। तो आपके जो सेकेंडरी आर्टिकल है यहाँ से इसको कैंसिल कर देना है।
अब गाइज आपका काम हो चुका है, आपको डरने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी। एक बार आपने सिस्टम के हिसाब से जितने रुपए का आर्टिकल ऑर्डर किया है आपको उतना ही पे करना है। अब आपको डिलीवरी का टाइम चार सौ रुपये ही पे करने हैं, वो आपसे पाँच सौ रुपये नहीं मांगेंगे क्योंकि आप बाद में उसको कैंसिल कर चुके हो एंड उनके हिसाब से आपने इस आर्टिकल को चार सौ रुपये में ही ऑर्डर किया है, तो आपको सिर्फ इतना ही पे करना पड़ेगा। तो गाइज मैंने आपको सीओडी करने को इसलिए बोला है क्योंकि अगर आप अपने ऑर्डर को कैंसिल करोगे तो आपने तो उनको पहले कुछ भी पे नहीं किया है, तो सिंपली जो भी आपका उसके बाद ऑर्डर आएगा आपको सिर्फ वो पे करना है। अब गाइज फॉर एग्जांपल अगर आप बैंक अकाउंट से पहले ही पेमेंट करोगे उसके बाद अपना ऑर्डर कैंसिल करोगे तो आपको कुछ टाइम वेट करना पड़ेगा refund के लिए। जिस आर्टिकल को आप कैंसिल करोगे वो refund आने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, तो बेटर रहेगा कि अगर आप सीओडी कर दोगे तो आपको कोई भी refund की तो वेट करनी ही नहीं है, आपको सिंपली जो भी आपका आर्टिकल आएगा सिर्फ उसकी पेमेंट करनी है आपको डोर स्टेप पे। इसलिए गाइस कोशिश करना सीओडी करना। तो गाइस यही थी आज की वीडियो। अगर आपको ये ट्रिक अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस ट्रिक के लिए एक लाइक बिल्कुल बनता है। और तो गाइस फटाफट से वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी शॉपिंग साइट से रिलेटेड, मैं आपके डाउट ज़रूर सॉल्व करूंगा। और प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब करो, आपको फ्यूचर में और भी ऐसी बढ़िया शॉपिंग हैक्स मिलते रहेंगे।